नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका chemical branch में। आज का टॉपिक है Liquid Liquid Extraction क्या होता है, जिसको हम लिक्विड एक्सट्रैक्शन या फिर सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन भी कहते हैं। आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं इसकी Definition या फिर आप कह सकते हो इसका इंट्रोडक्शन। फिर हम जानेंगे इसके मैकेनिज्म को, मतलब Liquid Liquid Extraction में जो सेपरेशन की प्रोसेस होती है उसकी मुख्य वजह क्या होती है। फिर हम जानेंगे इसकी Working Process को और इन सभी पॉइंटों को हम प्रैक्टिकली डायग्राम से भी समझेंगे और साथ ही साथ मैं आपके साथ अपने नोट्स भी शेयर करूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि बुक में इसके बारे में क्या लिखा है। आप चाहो तो बुक में से पढ़कर भी खुद इस टॉपिक को अच्छे से तैयार कर सकते हो, या फिर आप इस वीडियो को पूरा देख लो, आज आपका ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ तक लिखा गया है Liquid Liquid Extraction के बारे में। आप वीडियो को पॉज करके बुक का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलिए अब जो बुक में लिखा है उसको हम प्रैक्टिकली समझ भी लेते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे Liquid Liquid Extraction क्या होता है। Liquid liquid extraction mass transfer operation की वो यूनिट है जिसमें किसी लिक्विड सॉल्वेंट के द्वारा लिक्विड मिक्सचर का सेपरेशन लिक्विड मिक्सचर में उपस्थित कंपोनेंट्स की अलग-अलग सॉल्युबिलिटी के आधार पर किया जाता है। Liquid Liquid Extraction का यूज़ उन लिक्विड मिक्सचर के कंपोनेंट्स के सेपरेशन के लिए किया जाता है जिनके बॉइलिंग पॉइंट सेम टेम्परेचर पर लगभग सेम रहते हैं। ध्यान से देखना, मान लेते हैं हमारे पास कोई लिक्विड मिक्सचर है जिसमें कंपोनेंट ए और बी प्रेजेंट है। हमको ए और बी को अलग करना है। ए का बॉइलिंग पॉइंट 10 है, बी का बॉइलिंग पॉइंट 11 है। अब ध्यान से देखो, दोनों कंपोनेंट के बॉइलिंग पॉइंट लगभग सेम टू सेम है, या फिर आप कह सकते हो दोनों के बॉइलिंग पॉइंट में ज़्यादा अंतर नहीं है। तो इस कंडीशन में हम इस मिक्सचर का सेपरेशन डिस्टिलेशन से नहीं कर सकते। तो अब हम इसका separation liquid liquid extraction operation के द्वारा करेंगे। इसमें हम क्या करेंगे, हम इसमें लिक्विड सॉल्वेंट को मिला देंगे। अब क्या होगा, मिक्सचर में उपस्थित कोई एक कंपोनेंट बड़ी ही आसानी से इस लिक्विड सॉल्वेंट में घुल जाएगा और दूसरा कंपोनेंट नहीं घुल पाएगा और हमारे मिक्सचर का सेपरेशन हो जाएगा। अब सवाल ये बनता है कि Liquid Liquid Extraction operation में क्या मैकेनिज्म होता है, या फिर आप कह सकते हो Liquid Liquid Extraction operation में जो सेपरेशन होता है उसकी मुख्य वजह क्या होती है। देखिए, मुख्यतः दो वजह होती है। पहली होती है मिक्सचर में उपस्थित कंपोनेंट्स की अलग-अलग सॉल्युबिलिटी, दूसरी वजह होती है लिक्विड सॉल्वेंट का इमिसिबल नेचर।
ध्यान से देखना, liquid liquid extraction में हम जिस भी लिक्विड सॉल्वेंट का यूज़ करते हैं वो ऐसा होना चाहिए कि लिक्विड मिक्सचर में उपस्थित कंपोनेंट्स की सॉल्युबिलिटी इस लिक्विड सॉल्वेंट के प्रति अलग-अलग हो। कहने का मतलब यह है कि लिक्विड मिक्सचर में उपस्थित कोई एक कंपोनेंट बड़ी आसानी से इस लिक्विड सॉल्वेंट में घुल जाए और दूसरा कंपोनेंट ना घुल पाए। और दूसरी वजह होती है लिक्विड सॉल्वेंट का इमिसिबल नेचर। इमिसिबल का मतलब होता है ना घुलने वाला स्वभाव। Liquid liquid extraction में हम जिस भी लिक्विड सॉल्वेंट का यूज़ करते हैं वो ऐसा होना चाहिए जो इस मिक्सचर के साथ ना घुल पाए, लेकिन इस मिक्सचर में उपस्थित कोई एक कंपोनेंट बड़ी आसानी से इसमें घुल जाए। चलिए अब जान लेते हैं liquid liquid extraction ऑपरेशन की Working Process क्या होती है। सबसे पहले मान लेते हैं हमारे पास कोई लिक्विड मिक्सचर है जिसमें कंपोनेंट ए और बी प्रेजेंट है। हमको ए और बी को अलग करना है। हम इस लिक्विड मिक्सचर में लिक्विड सॉल्वेंट सी को मिलाते हैं। अब आपको पता है लिक्विड सॉल्वेंट सी इस मिक्सचर में घुलता नहीं है, लेकिन इस मिक्सचर में उपस्थित कंपोनेंट ए सॉल्वेंट सी के साथ घुल जाता है और हमारे मिक्सचर का सेपरेशन हो जाता है, क्योंकि अब हमको यहाँ पर दो अलग-अलग लिक्विड मिलते हैं जो कि आपस में इमिसिबल होते हैं, मतलब आपस में घुलते नहीं हैं। और जिस लेयर के द्वारा ये एक दूसरे से अलग रहते हैं उसको हम कहते हैं आइसोलेटेड लेयर। अब जो हमको ऊपर वाला लिक्विड मिला है उसमें कंपोनेंट ए है जिसको हम सल्यूट कहते हैं और सी को हम सॉल्वेंट कहते हैं, और नीचे वाले लिक्विड में सिर्फ कंपोनेंट बी होता है। और ऊपर वाले लिक्विड को हम extract phase कहते हैं और नीचे वाले लिक्विड को हम raffinate phase कहते हैं। ये थी Working Process. और यह है मेरे नोट्स, आप वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसमें liquid liquid extraction के बारे में सब कुछ लिखा हुआ है। और इसी के साथ आज का टॉपिक यहीं पर खत्म हुआ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। कुछ भी पूछना हो या फिर अपना सुझाव देना हो तो कमेंट के माध्यम से दे सकते हो। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।